टमाटर बहुत भाव खाता है, इसीलिए तो कभी डेढ़ सौ का, कभी तीन सौ रुपये किलो हो जाता है। तो चलिए आज हम बिना टमाटर के मटर पनीर बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज ले लिया है, उसे बस ऐसे ही नॉर्मल चॉप कर लिया, मीन्स बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। एंड थोड़ी से हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ पंद्रह बीस, इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे। एंड ये हरी मिर्च रखे रखे लाल हो गई हैं, वरना ये हरी मिर्च ही थी पहले से। देन उसके बाद एक नॉर्मल साइज़ का प्याज मैंने उसे बारीक चॉप कर लिया है। एंड उसके बाद ले लिया है मैंने पनीर जो मैंने घर पे बनाया था। एंड हम इसे बहुत ही छोटे छोटे टुकड़ों में काटेंगे। आप देख सकते हैं मैं कैसे काट रही हूँ इसे। एकदम बारीक बारीक से हम मीन्स काफ़ी छोटे छोटे टुकड़े करेंगे पनीर के। आप चाहें तो इसे बड़े पीसेस में काट सकते हैं, it's totally up to you. मैंने छोटे छोटे पीसेस काटे हैं इसके। एंड आप देख सकते हैं पनीर मेरी कट गई है, बहुत ही ज़्यादा मतलब काफ़ी छोटे पीसेस की वजह से काफ़ी ज़्यादा दिख रही है, तो ये अच्छी बात है ना, क्वांटिटी बढ़ गई है इसकी। उसके बाद मैंने ले लिया है फ्रोज़न मटर। एंड अब इसे हमें फ्राई करना है। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें डाल दिया है तेल, सरसों का तेल लिया है मैंने। एंड देन जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसे फ्राई कर लेंगे, मीन्स पनीर को फ्राई कर लेंगे। एंड आप चाहें तो पनीर को फ्राई ना करें, डायरेक्ट पनीर डाल दीजिएगा सब्जी में। बट मेरे घर में कोई भी बिना फ्राई किए हुए पनीर ज़्यादा पसंद नहीं करता है, तो इसीलिए मैंने इसे फ्राई कर लिया है। बस हम इसे थोड़ा सा ही फ्राई करेंगे, एक मिनट फ्राई करेंगे मुश्किल से, उससे ज़्यादा नहीं करेंगे। थोड़ा सा रेडनेस आने लगेगी पनीर में, तभी हम इसे निकाल लेंगे। एंड अगर आपको नहीं पसंद आए तो आप ऐसे ही डाल दीजिएगा पनीर को बिना फ्राई किए हुए। देखिए दोनों बैच मेरे पनीर फ्राई हो गए हैं, ये वाला भी अप्रॉक्स फ्राई हो गया है, हम इसे भी निकाल लेते हैं अब। जब पनीर फ्राई हो जाएगा तो उसी तेल को हम थोड़ा सा कम कर देंगे जो एक्स्ट्रा होगा, और देन उसी में हम डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को हम थोड़ा सा सौटे करेंगे, मीन्स इसका जब कलर चेंज होने लगेगा तब तक हम इसे अच्छे से भूनेंगे, फ्राई करेंगे प्याज को। देन उसके बाद डाल देंगे हल्दी पाउडर। मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। एंड उसके बाद हम इसे फिर से चला देंगे, हल्दी पक जाएगी। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे जो हमने प्याज का और मिर्ची का प्योरे बना के रखा था, उसे हम डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि आ, मैंने डाल दिया है एक चम्मच इसमें डाला है काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच नहीं रहा होगा, थ्री फोर्थ स्पून रहा होगा। एक चम्मच डाल दिया है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे अच्छा कलर आएगा एंड तीखा नहीं होगा। एंड उसके बाद एक चम्मच डाल दिया है मैंने गरम मसाला। इन सभी मसाले को हम डालने के बाद इसका एक्सेस पानी भी इवेपोरेट करेंगे अच्छे से। थोड़ी देर के लिए हम इसे खुले में ऐसे भूनेंगे, ढक कर नहीं भूनेंगे, जिससे पानी जल्दी से इवेपोरेट हो जाए। देन उसके बाद हम इसे मसाले को ढक करके पकाएंगे।
दो से तीन मिनट हम ढक के पकाएँगे एंड गैस की फ्लेम को मीडियम लो रखिएगा, वरना मसाले नीचे से जलने लगेंगे। बीच बीच में चलाते भी जाइएगा। जब मसालों से तेल अलग होने लगे तो उसमें हम डाल देंगे अपने फ्रोजन मटर। अगर आपके पास फ्रेश मटर है तो आप उसे डाल दीजिए, उसमें थोड़ा सा कुकिंग में ज़्यादा टाइम लगेगा। देन उसके बाद हमने डाल दिया है इसमें पानी एज़ रिक्वायर्ड, जितना मुझे कंसिस्टेंसी चाहिए थी मैंने उतना पानी डाल दिया है इसमें। मैंने इसमें एक कप से थोड़ा ज़्यादा पानी डाला है एंड इसे हम थोड़ा सा पकने देंगे। एंड अभी हमने नमक भी नहीं डाला है तो अपने टेस्ट अकॉर्डिंग मैंने थ्री फोर्थ चम्मच नमक डाल दिया है इसमें, वाइट सॉल्ट। देन इसमें हम डाल देंगे कसूरी मेथी को थोड़ा सा क्रश करके। एंड उसके बाद अभी हमें सब्ज़ी को पकने देना है। चार से पाँच मिनट हम इसे अच्छे से उबलने देंगे सब्ज़ी को, जिससे इसकी कंसिस्टेंसी मेंटेन हो जाए एंड मसाले और पानी मतलब मिल करके एक करी अच्छा सा बन जाए। देन उसके बाद जब थोड़ा सा बॉईल आने लगेगा पानी में, देन उसमें हम डाल देंगे पनीर को। एंड अगर आपने पनीर नहीं फ्राई की है तो आप इस समय उसे भी डाल दीजिए। एंड उसके बाद पनीर को डालने के बाद हम इसे ढक करके दो से तीन मिनट और पका लेंगे। एंड उसके बाद इसे खोल करके आप चाहे तो धनिया पत्ती से गार्निश कर दीजिए एंड आपकी सब्ज़ी मटर पनीर बनके रेडी है। एंड आप इसमें चाहें तो फ्रेश क्रीम ऐड कर सकते हैं इस टाइम पर, और फ्रेश क्रीम ऐड करने के बाद एक मिनट तक सब्ज़ी को पका लीजिएगा। एंड देखिए मटर पनीर बिना टमाटर के बन के रेडी है। अब हमें टमाटर से कोई मतलब नहीं है, उसके भाव चाहे जितने बढ़ जाएं हम तब भी बना के खाएंगे सब्जी टेस्टी टेस्टी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा and thank you so much for watching. Meet you guys in the next video very soon. Thank you, bye.